अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तला सिद्दीक और आप सबको वेलकम करता हूँ satal 2.0 के ऊपर। आज मैं आप सारों को बताने जा रहा हूँ ten myths of Fiverr freelancing. दस ऐसी बातें जो आप सारों ने ना सारी ज़िंदगी सुनी होगी, सुनहरे ख्वाब, सुनहरे थंबनेल्स देखे होंगे यूट्यूब के ऊपर। आज सारी वो चीज़ें जो है ना मैं आपको बेनकाब करके बताऊँगा according to my past experiences जो मैंने fiverr के ऊपर किए हैं। fiverr के ऊपर क्योंकि मैंने क्लाइंट कम्युनिकेशन से लेके ऑर्डर तक, उसकी फुलफिलमेंट तक और फिर रिव्यू तक, ये पूरा सफ़र मैंने खुद तय किया है। और जितने भी थंबनेल्स मुझे इस दौरान सफ़र में जितने मुझे याद रह गए उनके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, फैमिली प्रेशर्स के बारे में बताऊंगा, स्ट्रगल ऑफ लाइफ के बारे में बताऊंगा और कुछ अपनी फ्रीलांसिंग जर्नी से मोहब्बत के बारे में भी बताऊंगा। और अपने सब्सक्राइबर्स से जितना भी मोहब्बत प्यार मुझे होता है भाई, लोगों को होता है, क्रिएटर्स को होता है, ठीक है। अच्छा तो शुरू करते हैं, थोड़ा सा रैपिड फायर। पाँच मिनट में पाँच सौ डॉलर कमाए। ओए होए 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 होए, कहीं पर मैंने थंबनेल देखा था तो आई वॉज वेरी शॉक्ड कि यार ये बंदा पाँच मिनट के अंदर पाँच सौ डॉलर बना सकता है। And I am like working my ass off. सुबह सुबह नौ बजे मैं जाता हूँ जॉब के ऊपर, शाम छः बजे आता हूँ, मेरे पास महीने की सैलरी बन रही है तीस हज़ार। And if I divided that by thirty तो मतलब दिन का एक हज़ार। और ये पाँच सौ dollar which is at least मतलब तीन लाख रुपए तकरीबन, नहीं तीन तो नहीं होता, एक सवा लाख रुपए, हाँ एक सवा लाख रुपए तकरीबन, एक सवा लाख रुपए बना रहे दिन का, और वो भी सिर्फ दिन के पाँच मिनट लगा के। तो ये तो आप सारे सुन लो भाई, ये टोटल झूठ है, ठीक है, टोटल झूठ है। क्योंकि उसकी वजह ये है, देखो आपकी जो कंट्री में सी टी आर्स काम करते हैं ना, क्लिक थ्रू रेट हम इसको कहते हैं, ठीक है। तो जब तक वो यूट्यूब थंबनेल के ऊपर हम कुछ ऐसा नहीं लिखेंगे तो वो साइकोलॉजिकली हिट नहीं करेगा उस चीज़ को और वो इम्पैक्ट क्रिएट नहीं करेगा, ठीक है। और जैसे ही वो क्लिक थ्रू रेट आपका बढ़ेगा, यूट्यूब का एल्गोरिथम चाहे आप ऐसी करो या ना करो, सी टी आर को प्रमोट करता है, ठीक है, सीधी सिंपल लॉजिक। तो उसके बाद भाई फिर आपको घर से ताने मिलेंगे, अम्मी भी आपको कहेंगी यार ये देख तू नलायक ही रह गया है, ये पाँच मिनट में पाँच सौ डॉलर बनाता है, तू वखरा आया हज़ार रुपये लेके कमा के, पता नहीं हम सारे घर वालों पे एहसान करता है। तो जो पहला मिथ है फ्रीलांसिंग का, उसमें आप सारों को याद रखना है भाई, पाँच सौ डॉलर पाँच मिनट में नहीं बन सकते। ये फ्रीलांसिंग है, जर्नी है पूरी, सालों लगते हैं आपको एक लेवल ऑफ हंड्रेड डॉलर अचीव करने में, फिर उसके बाद पाँच सौ डॉलर का अचीव करने में, फिर हज़ार डॉलर अचीव करने में, ठीक है, सालों लगते हैं, ठीक है। तो ये पाँच मिनट वाली गेम है, छोड़ दें, कोई नहीं कमा सकता पाँच मिनट में पाँच सौ डॉलर, चाहे आप जितने बड़े तुरम खान हैं, बहुत मुश्किल है। ट्रेडिंग आप करते हो वो एक अलग साइड है, ट्रेडिंग को मैं डिस्कस नहीं कर रहा, लेकिन as a freelancer it's very tough and difficult to earn five hundred in five minutes until and unless you are a beginner, ठीक है। अब तुम बोलोगे भाई बीस साल वाला तो कर सकता है, तो यार तुम बीस साल वाले नहीं हो। अच्छा, दूसरा मिथ, Freelancing is the easiest job to succeed. अच्छा, अब ये भी आपने सुना होगा, इसमें सबसे जो आसान बात आपने सुनी होगी, घर बैठ के जी पचास हज़ार आपको मिलते हैं, आपको कुछ नहीं करना होता। जी वाकई कुछ नहीं करना होता, मुझे सारी रात जागना पड़ता है, उसके बाद क्लाइंट से बात करनी पड़ती है, घंटों बहसों मुबाहिसा होता है हमारा, घंटों मुबाहिसा बहसों के बाद एक क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन को जैसे ही वो फिल करता है, मुझे उसकी नीड का, रिक्वायरमेंट का पता लग जाता है कि उसके पास वो नीड क्या है, वो रिक्वायरमेंट क्या है, वो किस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में ज़्यादा प्रायोरिटाइज्ड है या किसको ज़्यादा फेवर कर रहा है, कौन सी उसको प्रॉब्लम उसके लिए ज़्यादा अजीज़ है जिसको मैं रिजॉल्व करूँगा और उसका मसला हल हो जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ना मैंने सीखी हैं। अब मैं वही कह रहा हूँ, जब वो पूरा क्वेश्चनर के थ्रू जाता है, वो एक पूरा जो है परसोना हमने बनाया हुआ है अपने बिजनेस का, तो जैसे ही वो क्वेश्चन फिल कर लेता है हमें पता लग जाता है यार इस सेक्टर में प्रॉब्लम है, इधर वो बग है। आपने टेक्निकली अपनी टीम को कहना है भाई ये बग है, इसको टेक्निकली तौर पे कोडिंग के थ्रू रिजॉल्व करो। कोडिंग नहीं तो फिर अगर एसईओ डिपार्टमेंट का काम है हम एसईओ वाले को फॉरवर्ड करते हैं, अगर तो ये कोई डिज़ाइन वाले का काम है तो डिज़ाइन पर फॉरवर्ड किया जाता है। ठीक है, लेकिन ये सब फॉरवर्डिंग करने से पहले I know all the pros and cons of forwarding it. ठीक है, क्यों? क्योंकि मुझे अडोब फोटोशॉप खुद आता है, मुझे अडोब इलस्ट्रेटर खुद आता है, मुझे एसईओ खुद आती है, मुझे क्लाइंट कम्युनिकेशन खुद आती है। तो इससे पहले मैं किसी और को फॉरवर्ड करूं, ठीक है, क्योंकि this is Pakistan ना ब्रो, यहाँ पे जो है ना खूबसूरत लोग एग्जिस्ट करते हैं। तो जब आप किसी को क्लाइंट देते हो ना तो वो समझता है भाईजान ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ, और उसको लगता है कि यार ये अगर जो है ना एक साल में पहुँच गया तो मैं हो सकता है दो महीने में पहुँच जाऊँगा। तो वो ना क्लाइंट को उस तरफ ले जाता है, बहुत कोशिश करता है बेचारा, एंड ही डजेंट सी कि यार तलहा साहब जो है ना इतने पैसे लगा के छोटी मोटी इन्वेस्टमेंट्स करके अपनी टीम को पैसे दे के अपने लोगों को साथ जोड़ के साथ चल रहे हैं, लेकिन नहीं सर मैं ना इसके एक क्लाइंट ही तोड़ देता हूँ ताकि तलहा की भी टांगें कट दी जाएँ। तो ये सब चीज़ें आपको जब आप सीईओ लेवल के ऊपर पहुँचते हो ना आपको फेस करने को मिलती हैं। आपके टीममेट्स अगर आप क्लाइंट फॉरवर्ड करते हो तो मसला बनता है। फाइनेंस डिपार्टमेंट अगर आप क्लाइंट उनको देते हो तो वो उधर कुछ चार्जेस लगाते हैं, उसको फजूल में उसको टैक्सेशन की तरफ ले जाते हैं, जी हमारा जीएसटी लगता है ये वो। अगर आप एसईओ के बंदे को देते हो वो कहते हैं जी तीन महीने लगेंगे, चार महीने लगेंगे। तो हर डिपार्टमेंट की अपनी कहानियाँ और गोलियाँ मौजूद हैं, ठीक है। और हर डिपार्टमेंट में एक वो कहते हैं ना बैड आए बैड ईगल जो है ना वो बैठी होती है जो आपके क्लाइंट को किसी ना किसी तरीके से ले जाने की कोशिश करेगी। इसलिए मैं हर एंटरप्रेन्योर को, हर स्टार्टअप फाउंडर को या फिर कोई सी भी को फाउंडर को हमेशा से सलाह मशवरा देता हूँ कि before you start a startup आप उसके सीईओ बने, ठीक है। You should know how to design a banner, you should know how to design your social media post, you should know what to write, what not to write, you should know what to market and how to market, and you should know कि आपने किस तरीके से SEO करनी है किसी भी चीज़ की, किसी को टेक्निकली कैसे रिजॉल्व करना है, क्योंकि उसके बाद ही आप आउटसोर्स कर सकते हो, उसके, उससे पहले आप आउटसोर्स नहीं कर सकते। अगर आपने आउटसोर्स कर दिया तो जाहिर है आपको उस फील्ड की बातें नहीं पता होंगी, उस रेलेवेंट डिपार्टमेंट की कुछ बातें नहीं पता होंगी, जिससे क्या होगा जब आप क्लाइंट को फॉरवर्ड करोगे तो वो जो तीसरा बंदा आप उसको इनडायरेक्टली एक लूप होल दोगे सिस्टम, अपने ही बनाए हुए सिस्टम के अंदर, कि वो आपका क्लाइंट आराम से ईजिली ले जाएगा। ठीक है, तो ये अब आप लोगों ने कोशिश करनी होती है। इसलिए जब आप सीईओज बने, you should know how to design a banner, you should know how to market and you should know how to rank it organically on any platform. ठीक है, आप तो गूगल के ऊपर रैंक करते हो, मैं हर प्लेटफॉर्म की बात करता हूँ। इसके बाद थर्ड मिथ, थर्ड मिथ होती है जी कि फ्रीलांसिंग में आपको टाइम नहीं देना पड़ता। ये सबसे बड़ी गलतफहमी है जो शायद पूरे सब कॉन्टिनेंट में फैल चुकी है। सबसे ज़्यादा टाइम आपको फ्रीलांसिंग में देना पड़ता है, सबसे ज़्यादा डेडिकेटेड आवर्स आपको देने पड़ते हैं। उसकी वजह यह है कि you are free of your space. ठीक है, आप रिस्ट्रिक्टेड नहीं हो कि आप किसी ऑफिस में बैठ के काम करेंगे, आप रिस्ट्रिक्टेड नहीं है कि आपने स्पेसिफिक टाइम के लिए काम करना होगा, और आप रिस्ट्रिक्टेड नहीं है कि आपने स्पेसिफिक अमाउंट ही कमानी है। ठीक है, तो जब आपके पास ये तीनों रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती तो फिर आप क्या करते हैं सर, आप जो है क्लाइंट को डेडिकेटेड टाइम देते हैं, थोड़ा सा उसको ओवर टाइम देते हैं, उसको थोड़ा सा प्रायोरिटाइज करते हैं, उसको एक इंपॉर्टेंस देते हैं। ठीक है, तो जब आप ये इंपॉर्टेंस देते हैं तो फिर आपका टाइम ज़्यादा लगता है, और फ्रीलांसिंग में सबसे ज़्यादा टाइम लगता है, और अगर आपकी एजेंसी है तो सबसे कम टाइम लगता है। क्यों? क्योंकि एजेंसी में ना things are almost sorted out. ठीक है, एक तरह से हर चीज़ का एक एक डिपार्टमेंट बना होगा, वो रेलेवेंट डिपार्टमेंट के उसको देगा कॉल, वो कॉल जो है अपनी टेक्निकल टीम के थ्रू कोई एक बंदा हायर करते हैं, उसको सामने लेके आते हैं, वो उसे टेक्निकली तौर पे बात करता है। तो इस तरह से जो है अगर कोई एजेंसी की तरफ है तो उसकी चीज़ें ज़्यादा सॉर्टेड होंगी, और अगर as a freelancer, as a startup owner या को फाउंडर या फाउंडर या सीईओ आप किसी भी जगह पे जाके बैठें तो आपको ना ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। अगर नहीं आती सर तो फिर आपके लिए मुसीबत बन सकती है। चौथा मिथ, चौथा मिथ है कि freelancer is free from his location. बात सौ आने दुरुस्त भी है कि कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है आपको किसी भी जगह के ऊपर, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कहीं पर बैठ कर ही काम करेंगे, कोई आपके पास कोई सोफ़ा या काउच या कुर्सी या फिर कोई भी ऐसा टेबल जिसके ऊपर आपने बैठ के काम करना है, नहीं, ऐसा नहीं। आप कहीं पर भी बैठ के खुली हवा में काम कर सकते हैं, पार्क में जाके इंजॉय कर सकते हैं एनवायरनमेंट को, काम कर सकते हैं। आप समंदर के किनारे जाके लहरों के ऊपर बैठ के काम कर सकते हैं, किश्ती चलाते <laughs> वक्त आप जो है काम कर सकते हैं, आप सोते वक्त काम कर सकते हैं, बेड पे काम कर सकते हैं। तो आप लोगों को कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं दी गई है, ठीक है। तो ये बात तो ठीक है, लेकिन चूंकि अगर ये हमारे सब कॉन्टिनेंट में फैली गई बात और लोगों ने ना सारी चीज़ें भूल के ना सारे काम अपने शिफ्ट कर दिए बेड के ऊपर। For example if I am working, ये आप मेरा एक पूरा डिपार्टमेंट देख सकते हैं, ठीक है, यही मेरा डिपार्टमेंट है, यही मेरा काम काज है, यही सब कुछ है मेरा, ठीक है, यही रोज़ी रोटी है बल्कि।
और अगर आप मेरा बेड देखें तो बेड जो है वो मैं हमेशा इस चीज़ को ऑपोजिट ही रखता हूँ। मतलब if I am sitting here 180 degree opposite मेरा बेड वगैरह लगा होगा। उसकी वजह यह है कि मैं इस चीज़ को साइकोलॉजिकली मेरे हिट करती है चीज़ कि यार अगर मुझे काम करना है तो I am 180 opposite, और अगर मुझे सोना है तो फिर मैंने बस सोना है, उसके बाद फिल्म देखनी है, मूवी देखनी है, and I have to enjoy that moment. और as same as if I am working here I have to enjoy this moment as well, ठीक है। तो जब मैंने इस चीज़ को ऐसे सॉर्टेड किया है कि मैं पलंग अपने साथ नहीं लगा सकता, मैं इधर भी नहीं रख सकता, मैंने इसको बिल्कुल ऑपोजिट रखा है, ठीक है, ताकि एक तो वो फ्रेम से भी बाहर हो जाए, ठीक है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, और दूसरा मुझे उसको देख के नींद ना आए, ठीक है, क्योंकि अगर मैं यहाँ लगाऊंगा मेरा दिल होगा यार थक गया हूँ बैठ के, चलो थोड़ी देर लेट जाते हैं, तो वो लेटना नहीं है आपने, ठीक है, अगर आप लेट गए तो फिर आप ख़त्म। तो फ्रीलांसिंग जितना आपको free of your work environment देती है, free of your space environment देती है, उतना ही आपको रिस्ट्रिक्ट भी करती है कि आप एक जगह बैठ के काम करो तो ज़्यादा बेहतर होगा। उसके बाद जो पांचवा छठा मिथ है, I guess fifth, it's about fifth myth, freelancing can be done on mobile. खुदा का वास्ता है, अल्लाह का वास्ता है, हाथ जोड़ लेता हूँ भाई, मोबाइल के चक्करों से बाहर आ जाओ। ऑनेस्टली स्पीकिंग सिर्फ आप लोगों की वॉइस क्लियर करने के लिए जितना पैसा लगा दिया ना मैंने, जाके इसको गूगल कर लेना, ये तुम लोगों को कॉस्टिंग पता लग जाएगी, ये माइक कितने का है, ये सॉफ्ट बॉक्सेस कितने के आते हैं, ठीक है, और ये आर्म कितने का आता है। तो ये मोबाइल से काम नहीं चलेंगे। आपने आज नहीं तो कल ये चेन ब्रेक करनी होगी। आपने अपने आप को इतनी स्पेस देनी है, आपने अपने आप को इतनी रिस्पॉन्सिबल बनाना है या अपने आप को इतना प्रायोरिटाइज करना है कि you should be having a laptop. कम से कम देखो, मैं लैपटॉप रिपेयरर भी हूँ, तो मैं आज के दौर पे जो तुम लोगों को सबसे बेस्ट रिकमेंड कर सकता हूँ वो है core I four, core i five fourth generation. कम से कम हर बंदे के पास core i five fourth generation हो, मिनिमम रिक्वायरमेंट है। चार जी बी रैम हो, ढाई सौ जी बी हार्ड ड्राइव हो, और अगर कोई बहुत ही माड़ा बंदा है ना तो एक सौ बीस जी बी की एस एस डी लगा ले अपने साथ, ठीक है। कोई भी मॉडल ले लो, आई फाइव फोर्थ जनरेशन मिनिमम, इससे नीचे आपने कोई लैपटॉप नहीं बाय करना, इससे नीचे आपने बायकॉट कर दो सारे लैपटॉप्स को, क्योंकि यार at the end of the day आप कहीं ना कहीं स्टक होते हो, ठीक है। आज देखो, even I have invested so much amount of this in lighting वगैरह और माइक वगैरह, अभी भी मेरा जो लैपटॉप है ना, it is the cheapest from all of this. अगर तुम इस सबको सम भी कर दो ना तो सबसे ज़्यादा जो सस्ती चीज़ रखी है ना वो मेरा लैपटॉप है, ठीक है। उसकी वजह ये है कि यार देखो, I am a laptop repair myself, मुझे पता है ये कितने की सोर्स हो रही होती है, प्राइस वगैरह सारी चीज़ें, तो ये मैंने खुद असेंबल किया था अपने हाथ से, ठीक है। और ऐसे मैंने दो असेंबल किए थे, एक जो है वो किसी मिस हैप की वजह से किसी ने मार्केट वाले ने मेरे साथ, फिर वही दो नंबरी करने वाले तो मौके छोड़ते ही नहीं है कौम, जिसको मौका मिलेगा वो कहाँ छोड़ेगा, तो वो उसने कोई दो नंबरी की, मैंने वो आगे किया, ठीक है, तो वो फिर मुझे गालियाँ पड़ती रहीं, आज तक गालियाँ पड़ रही हैं। और एक जो था सेम मैंने दोनों असेंबल किए थे, एक मैंने अपने लिए रखा था और एक मैंने भाई को दे दिया था, ठीक है। तो ये आपने इन्वेस्ट करना ही करना है, आपका मोबाइल पे काम नहीं हो सकता। छोड़ दो वो सारे यूट्यूब चैनल जो मोबाइल के ऊपर पैसे बना के सिखा रहे हैं, या पाँच दस डॉलर अगर बनाना है तो ठीक है, कोई मसला नहीं, बहुत से ऐसे काम हैं जो मोबाइल पे हो सकते हैं। लेकिन what I believe is कि आज के सिंध के बजट के मुताबिक भाई पाँच दस डॉलर इज़ नथिंग, ठीक है। पंजाब के महंगाई के मुताबिक पाँच दस डॉलर कुछ मालियत हैसियत नहीं रखते। अपने आप को सर एक्सेप्ट करना शुरू कर दें, कोई मसला नहीं है अगर आप दस डॉलर बनाते हैं। वंस you accept that ना, आप उस दस से सौ डॉलर भी बना लेंगे। आपको एक्सेप्ट करना होगा कि यार मैं दस डॉलर बना तो लिए, I will make this hundred और फिर मैं चुप होऊंगा, ठीक है। तो आपने दस से अब सौ तक का गैप आपने खुद मेरे चैनल को देख के या तो पहुंचना है, या कुछ ना कुछ करके अपने अंदर से एक विलिंगनेस पैदा करनी, एक मोटिवेशन पैदा करनी कि yes from this ten dollars I will go and rise up to one hundred dollars. सारी चीज़ें मैंने बता दी हैं, कोई मैंने पेड कोर्स लॉन्च अभी तक फ़िलहाल नहीं किया। अच्छा, इसके बाद sixth myth I guess if I am counting it right, तो वो ये होती है कि freelancer can eat any time. बात सौ आने दुरुस्त है। मैं अभी चाहूँ यहाँ पे अभी बर्गर मंगवा लूँ, खा लूँ, मैं अभी चाहूँ यहाँ पे मैं खूब पार्टी शार्टी करने लग जाऊँ, ठीक है, और साथ साथ काम चलता रहे। लेकिन वही मसला है कि if you are not focused, ठीक है, अगर आप डेडिकेटेड नहीं हो, अगर आप फोकस्ड नहीं हो, यहाँ पे तमाम वो रूल्स जो ऑफिस में अप्लाई होते हैं, जैसे कि कॉर्पोरेट जॉब्स में जितने भी आपने रूल्स देखे हैं कि आपने बदतमीज़ी नहीं करनी, आपने अपनी बात ही नहीं मनवानी, दूसरों को भी लेके चलना है साथ। ओपिनियन की रिस्पेक्ट की जाती है, लेकिन ओपिनियन को ओवरराइड की इजाज़त एम्प्लॉय को कभी भी नहीं मिलती, ठीक है, इन अ कंपनी। तो आपने कॉपरेट करना होता है, और जब आप कॉपरेट करके चलते हो तो ही काम पूरा होता है। इसी तरीके से आपने अपने क्लाइंट को डेडिकेशन दिखानी है कि I am solving your problem no matter what it takes, ठीक है। अब मैं इसमें पार्टी करूं, मैं एंजॉय करूं, मैं खाना खाऊं, जितना मर्जी खाऊं, द ओनली थिंग क्लाइंट को जो मैटर करेगी वो है उसका काम, ठीक है। तो अगर आप इन सब चीज़ों को करके काम अच्छा सबमिट करवा सकते हो, पॉजिटिव रिव्यूज़ ले सकते हो, then yes it's a win win situation, आप करो। लेकिन if you can not do this, जैसे फॉर एग्जांपल मैं फिर से अपना ही आपको एग्जांपल देता हूँ अपनी ही लाइफ स्टोरी के साथ। फॉर एग्जांपल मुझे पता था मैं mechanical engineer getting a good C G P A graduate हो सकता हूँ, ठीक है। इसी वजह से I moved on to that field. मुझे पता है कोई स्कोप नहीं है, ठीक है, आपको भी पता है कोई स्कोप नहीं है, लेकिन वाई मूव there कि मुझे पता है वहाँ पे कुछ सक्सेस गारंटीड है मेरी, इसलिए मैं गया हूँ। मुझे मेहनत कम करनी पड़ रही है, मैं इसलिए गया था, ठीक है। मैं इसलिए नहीं गया था कि मुझे मैकेनिकल की डिग्री ला के दी जाएगी जी आप पैसे कमाए, नहीं, I have to earn, I know that, and I have to prove myself, I have to make ways to be a successful bread winner for my family. ठीक है, ये मुझे खुद करना है, ये मुझे डिग्री नहीं देगी। डिग्री का जो सक्सेस क्राइटेरिया था वो मैंने अचीव कर लिया, that was C G P A, and अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बहुत अच्छी है। ठीक है, मुझे I I am honestly very proud on my own self कि मैंने कर लिया। ठीक है, तो यही वो मेरा डिसीजन था जिसकी वजह से मैंने फ्रीलांसिंग साथ की। If you can do this then it's a win win situation. तो ये देखो जो मैं कह रहा हूँ वो मैंने खुद अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट किया है, तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। ठीक है, इसके बाद जो सिक्स मिथ है, I guess it's a seven myth, use of mobile phones any time and every time. जैसा कि आप लोगों को पता होगा कॉर्पोरेट जॉब्स में होता है, फ़ोन फ़ोन नहीं चलाना, फ़ोन रख दें, फ़ोन साइड पे कर दें, फ़ोन बंद कर दें, साइलेंट कर दें, करके साइड पे रखवा दिए जाते हैं। In a freelance journey, in your freelance career, आप लोगों ने इस चीज़ को भी प्रैक्टिस करनी होती है। उसकी वजह ये है सर, आपका फोकस अगर आपके क्लाइंट के काम से हट गया, वंस वो हट गया then ख़त्म। ठीक है, और अगर आपका काम से फोकस ही हटाना, चाहे जो मर्जी करें, आप यूट्यूब करें, चाहे मोबाइल चलाएं, चाहे आप खाना पिएँ, खाना खाएं, बोतलें पिएँ, जो मसला नहीं है, कोई मसला नहीं, लेकिन वंस अगर आपने फोकस हटा दिया, वो डेडिकेशन मिस हो गया, और वो क्लाइंट का जो एक रिलेशनशिप होता है, कस्टमर और क्लाइंट का एम्प्लॉय से जो रिलेशनशिप होता है, या एक हम कह लेते हैं सेलर का जो क्लाइंट के साथ रिलेशनशिप होता है, अगर उसको वो चीज़ मिसिंग नज़र आएगी तो वो वहाँ से चला जाएगा, because he is paying you, उसके पास है पैसा, ठीक है, और उसको पैसा उसी को देना है जो उसका काम करेगा उस वक्त। He doesn't cares कि भाई आप उसके लिए मिठाइयाँ की दुकान खोल के दे रहे हो और उसको आप सजा के दे रहे हो, no, he all he want is sales, leads और जो भी उसके मसले मसाइल हैं उसका हल। ठीक है, और क्लाइंट अक्सर यही मांगते हैं, या तो सेल मांगते हैं या लीड मांगते हैं, या फिर कोई टेक्निकल ग्लिच आया हुआ होता है जो इनको रिजॉल्व नहीं करना आ रहा होता, वो आपसे वो मांग लेते हैं। ठीक है, उसके बाद एट मिथ, डोंट, एक था fake it until you make it. ठीक है, ये एट मिथ है। फिर से मैं इसके ऊपर बात करूंगा कि ये भी half glass full half empty के बराबर है। उसकी वजह ये कि अगर तो आप इस चीज़ को यूज़ करते हो against getting your first order, for example मैं अपने आप को S E O expert of Pakistan कह दूं एकदम से, ठीक है, और फर्स्ट ऑर्डर मैंने ऐसे अचीव कर लिया, अब मैं सेकंड ऑर्डर के लिए अगर ये दोबारा से टैक्टिक्स अपनाऊंगा then it will be an ill professional approach to any platform और मार्केट प्लेस। ठीक है, तो आपने ये गलती नहीं करनी, मैंने की है, मैंने भुगता है, एक पूरा अकाउंट मेरा बैन हुआ है, तो मेहरबानी करके अपने आप को ना अफलातून नहीं दिखा दीजिएगा, अपने आप को फ़िरौन नहीं दिखा देना इस दुनिया का। मैं आपको वही कह रहा हूँ, for the basis of first order आप लोग करें जो मर्जी करें, fake it until you make it वाला कॉन्सेप्ट is super cool. ठीक है, आपने क्लाइंट को बहुत ज़बरदस्त रिव्यूज़ दिखा दिए, बहुत ज़बरदस्त काम दिखा दिया, कहीं ना कहीं से चोरी किया हुआ काम दिखा दिया, लेकिन for the second order be honest to yourself.
ठीक है, क्योंकि वो स्केल टेन एक्स वाली सारी बातें बता रहा हूँ ना, ये चीज़ें टेन एक्स पे तुम्हें लेके जाएंगी, ये टू एक्स तक नहीं जाएंगी। ये अगर तुमने सीख लिया then you will scale. जहाँ तुम पाँच डॉलर से स्टार्ट हुए तुम सौ डॉलर पे, अब सौ डॉलर से जो हज़ार डॉलर की जर्नी है वो भी तो हमने पार करनी है ना, तो वो ऐसे तो नहीं पार हो सकती कि यार मैं S E O expert of Pakistan हूँ। No, there are people who are making videos कि भाई मैं S E O जानता हूँ। There are people who are talking on daily Google search console updates, भाई डेली के ऊपर बात हो रही है, ठीक है। उसके बाद कुछ लोग हैं fiverr seo के ऊपर बात कर रहे हैं, ठीक है, including me myself, fiverr के ऊपर ऑर्डर्स कैसे लेते हैं। कुछ लोग हैं जो, अ, दूसरे दूसरे प्लेटफॉर्म्स के S E O सिखा रहे हैं आप लोगों को। मतलब there is so much knowledge on there on the internet, और हम सब सिर्फ बैठे हुए टाइम ज़ाया करते हैं और कोई बात नहीं, और मैं भी ऐसा ही हूँ, ठीक है। लेकिन the point is that I am here to prove you all is that एक दफ़ा कहो कि हाँ भाई मेरे से अलावा, मेरे अलावा कोई नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपने ये कहना नहीं है, उसके बाद ये जो कहना है वो सिर्फ आपने अपने आप के साथ कहना है, किसी क्लाइंट को जाके पिच नहीं करना कि यार I am the S E O expert of this whole Pakistan, ठीक है, मेरे नीचे सारे काम करते हैं and I am this and that, ठीक है। शशके मारोगे फजूल गोरे के सामने, गोरा नहीं फिदा होता भाई, ये गोरा है पाकिस्तानी नहीं है, ठीक है। तो आपने बिल्कुल भी जो है शशके वगैरह नहीं मारने, आपने अपने आप के साथ ऑनेस्टी के साथ काम करना है एंड इंशाल्लाह you will see कैसे आप पाँच डॉलर से दस डॉलर, दस डॉलर से सौ डॉलर, सौ डॉलर से तीन सौ डॉलर का सफ़र पार करते हो, ये मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ। इसके बाद नाइन्थ मिथ है, अ, वो है we don't need a team. हाँ, ये तो सबसे बड़ा अच्छा मेरा पॉइंट है। देखो यूनिवर्सिटी लाइफ जब से मैं स्टार्ट हुई ना, from day one I only had one goal in my mind, networking, ठीक है। मुझे यूनिवर्सिटी ने आज तक कुछ नहीं दिया सिवाय नेटवर्क के। I am very honestly speaking, network के अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है and that network is making me huge amount of money, huge amount of revenue. क्यों? आउटसोर्सिंग मेरे लिए आसान हो गई, मुझे लोगों के ऊपर भरोसा करना आ गया, ट्रस्ट इश्यूज मेरे वैलिडेट हो गए, क्योंकि मैं उनसे जाके एक फिजिकली मीट हुआ, मतलब उनसे मिला जाके, उनसे सलाम दुआ हुई, उनके साथ बैठा, खाया, उठा। Now I know majority of the flaws in them and majority of flaws in my own self, ठीक है। आई जज वेरी रैपिडली, ठीक है, वेरी ऑफनली, तो मुझे पता है मेरी क्या गलतियां हैं, मेरे अंदर क्या फ्लॉज हैं, और मुझे उनकी भी गलतियां पता हैं। लेकिन अब चूंकि हमारा काम है, हमारा एक, अ, कहते हैं जॉइंट कोलैबोरेटिव बेनिफिट है, जॉइंट कोलैबोरेटिव बेनिफिट, पता नहीं मैं जहन से निकल गया वो लफ्ज़, जॉइंट बेनिफिट है, तो अगर हम दोनों आपस में एक दूसरे का बेनिफिट चाहते हैं तो हम दोनों को अपने फ्लॉज को इंट्रोड्यूस भी करना पड़ेगा और इंट्रोड्यूस के साथ उसको रेजिस्ट भी करना पड़ेगा, उसको रिड्यूस भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो अपने फ्लॉज हर बंदे के साथ साथ चलते रहते हैं, आपने भी इसी तरीके से टीम बिल्डिंग के ऊपर काम करना है, ठीक है। अगर ये आपको बंदा नहीं समझ आ रहा, आपको नहीं अच्छा लग रहा, हो सकता है he has the best skill that you don't have, और उसको अगर तुम टीम में ले आए ना, तुम्हारा बिजनेस फाड़ देगा, ठीक है, फाड़ देगा। तो team management is very important in your freelance journey. कुछ भी करो, जिस यूनिवर्सिटी में तुम्हारे अम्मी अब्बू ने गलती से भी डाल दिया है ना, आप आज़ाद चाय वाला को सुनो, नहीं जाओ यूनिवर्सिटीज़, यूनिवर्सिटीज़ के बाहर जाओ, गेट पे खड़े रहो, उनसे जाके मिलो, लोगों से मिलो, बच्चों से मिलो, दोस्तों बनाओ, उधर दोस्तियाँ करो। मैं कहता हूँ जो यूनिवर्सिटी के गेट से बाहर आ रहा हो उनसे आके मिलो, सलाम दुआ लो, उनको चाय पे बुलाओ, ठीक है, क्योंकि उन पांच में से दो तुम्हारे काम के निकलेंगे। And that I can guarantee you, चाहे आप कराची से हैं, चाहे आप लाहौर से हैं, चाहे आप पाकिस्तान से हैं, चाहे आप पाकिस्तान के बाहर से हैं, ठीक है। तो ये जो नेटवर्किंग है ना, ये चाहे आपको आज़ाद चाय वाला जितना रोके, चाहे आपको कोई भी कंटेंट क्रिएटर यूनिवर्सिटी जाने से रोके, एक बड़े भाई की सलाह मशवरा, एक बड़े भाई का भी एडवाइस सुन लेना कि आपने हर यूनिवर्सिटी के बाहर जाना, आपने नहीं पढ़ाई की ना, ठीक है, it's your will, it's your free will, मैं आपको रोक नहीं रहा कि आप पढ़ेंगे तो आप कामयाब हो गए, नहीं, that's not the rule. पढ़ाई के बगैर भी बिजनेसेस बनते हैं, ठीक है, पढ़ना लिखना लाजमी नहीं है, बिजनेसेस स्टैब्लिश होते हैं, स्टार्टअप्स बनते हैं, और जो बैक बेंचर्स होते हैं वो रॉक करते हैं, ठीक है ना। एक दिन अल्लाह मियाँ उनको ऐसा स्टेज देता है जो शायद दूसरों को नहीं मिलता, दूसरे चार चार सी जी पी एस लेके आ रहे होते हैं, शायद उनको नहीं मिलता, लेकिन जो बैक बेंचर्स होते हैं वो आपको करके दिखाते हैं, ठीक है। तो याद रखना अपने सीनियर्स जो आपके यूनिवर्सिटी में सीनियर्स हैं, और देखो सक्सेसफुल बंदों के साथ बैठोगे तो सक्सेस होगी, हर फजूल एरे गेरे के साथ आपने हाथ नहीं मिलाना होता, ठीक है। ये आपने एक कहावत सुनी होगी, a man is known by the company he keeps. सौ आने क्या, मैं कहता हूँ हज़ार आने सही बात है, क्योंकि जब तक आप सक्सेसफुल पीपल के साथ नहीं बैठोगे उठोगे या उनके साथ मस्तियाँ करोगे, ठीक है, वो भी इंसान है, ठीक है, पैसा उनको भी अच्छा लगता है, उनको मस्तियाँ भी पसंद है, उनको बीवियों के साथ घूमना भी पसंद है, उनको निकाह का भी शौक़ होता है, वो सारे शौक़ भी पूरे करते हैं, ठीक है ना। तो आपने हर सक्सेसफुल बंदे के साथ अपने नेटवर्किंग को स्ट्रॉन्ग करना है। You have to build relationships, you have to build ties. और फजूल बंदे को, चाहे वो यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है चाहे वो यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ रहा, आपने अपनी ज़िंदगी से किक आउट करना है, तो ही सर ये पाकिस्तान में आप सर्वाइव कर सकते हो, वरना आप सर्वाइव नहीं कर सकते, ठीक है। Because कोई भी, हम लोग कराची में इसको एक स्लैंग लैंग्वेज में ना अजीब सा एक लफ्ज़ कहते हैं, इसको हम कहते हैं बच्चोदा, ठीक है। आपने इस वक्त या तो उनको एलिमिनेट करना है या तो उनको रिड्यूस करना है, ठीक है। The only thing that I want you to understand is कि आप जितना इनको एलिमिनेट करेंगे रिड्यूस करेंगे। एलिमिनेट नहीं कर सकते कोई मसला नहीं, आपका ताल्लुक वास्ता है, भाई है, बहन है, कज़न है, रिश्तेदार है, चाचे का बेटा, मामे का बेटा, खाली की बेटी, खालू का बेटा, ठीक है, खाला की बेटी, ठीक है, sorry if I pronounce it wrong, तो फुप्पो की बेटियां, फुप्पो का बच्चा, जो भी है, आपको बहुत हर दिल अजीज़, हर ख़ानदान में अजीज़ होता है। लेकिन चूँकि हालात मुल्क के इस मोड़ पे आ चुके हैं, चूँकि हमारे कराची में भी यही हाल है, लाहौर में भी यही हाल है, पेशावर में भी यही हाल है, बन्नू में भी यही हाल है, बलूचिस्तान साइड पे भी यही हाल है, then you have to limit some people to some extent, ठीक है। टाइम वेस्टर्स अलाउड ना करो, फजूल का टाइम ज़ाया करने वालों को अपने साथ ना बिठाओ, फजूल बातें करने वालों को, फजूल झगड़े में उलझाने वालों को, ठीक है, इनके साथ टाइम बर्बाद ना करो। फजूल असाइनमेंटों में जो दिमाग ज़्यादा लगाते हैं ना कि यार मैं इसकी असाइनमेंट जो है इसको दूंगा तो इससे ये होगा, इसको नहीं दूंगा तो इससे ये होगा, मतलब फजूल की एक जो पॉलिटिक्स होती है यूनिवर्सिटी में, ये असाइनमेंट अगर इसको चली गई, ओहो चार जी पी ए बन जाएगा इसका, ओहो ये असाइनमेंट ऐसे दूंगा तो वो नाराज़ भी नहीं होगा, उसकी सी जी पी ए भी आ जाएगी, ठीक है। और क्या कहते हैं, कुछ तो महान हसीन लोग होते हैं जो असाइनमेंट भरोसे के नाम पर दे कर भी खाली खाली असाइनमेंट जमा करवा देते हैं। तो इस तरह की जितनी भी पॉलिटिक्स है आपने इन सारों को अवॉइड करना है, ठीक है, from day one till day last. सिर्फ काम के बंदे जोड़ो और फिर तुम अपनी एजेंसी देखना कैसे टेन एक्स ग्रो करती है। क्योंकि देखो एज ए ह्यूमन बीइंग ना यार, एक हद तक इंसान काम कर सकता है। अब जैसे ठीक है, I have skills, I am working today, काम कर रहा हूँ, कंटेंट क्रिएशन में थोड़ा सा माड़ा हूँ, नहीं आती, नहीं समझ में आता, कोई बात नहीं, वक्त सिखा देगा, ठीक है। At least I have the audacity to accept myself. मुझे पता तो है कि मेरी कहाँ गलतियाँ हैं, मुझे ये तो पता है ना कि यार मुझे कंटेंट क्रिएशन नहीं आती, तो मैं सीख रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ, मैं करता रहूँगा, हो जाएगा पूरा किसी दिन। तलफ़्फ़ुज़ सही नहीं, बोलना नहीं आता, लफ्ज़ नहीं आते, आ जाएगा, कोई बात नहीं। रिस्क तो लिया, जलील होने का रिस्क तो लिया कम से कम, ठीक है। सबसे ज़्यादा तो बड़ा रिस्क यही है कि जलील होने के लिए आगे आ गए। तो the only thing that you will understand in this university life is, आप डिग्री करो या ना करो, आपके डिग्री वाले दोस्त होने चाहिए, डिग्री वाले दोस्त आपके होने चाहिए। सर मुझे नहीं पता आपको आज़ाद चाय वाले ने मना कर दिया, रेहान अल्लाह वाले ने मना कर दिया, आपने फलां ने मना कर दिया, ने डमकाने ने मना कर दिया। You should have your strong network, ठीक है। एंड अगर इस बात को ना आज़ाद चाय वाला डिनाई करेगा, ना रेहान अल्लाह वाला डिनाई करेगा, कोई डिनाई नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि अगर ये लोग डिनाई करते हैं तो ये अपनी इनको टीम्स डिसॉल्व करनी पड़ेंगी। इन्होंने पढ़े लिखे भी रखे हैं, इन्होंने टीचर्स भी हायर किए हैं, और ये सब चीज़ें ना मैं आपको अपने दिल से बता रहा हूँ, अगर आप पढ़ाई की बेसिस के ऊपर सिर्फ देखो ना, सिर्फ पढ़ाई की बेसिस के ऊपर, तो ज़रूरी नहीं है कि यार आपका बिजनेस चलेगा, सर्वाइव करेगा, स्टार्टअप फेल करेगा, कहीं नहीं लिखा यार, कहीं पर भी नहीं लिखा, ठीक है। बिजनेसेस एक माइंडसेट से चलते हैं, यूनिट इकोनॉमिक्स से चलते हैं, यूनिट इकोनॉमिक्स के बाद फाइनेंस से चलते हैं, फाइनेंस मैनेजमेंट से चलते हैं। फाइनेंस भाई कहाँ से कितना आ रहा है और कहाँ से मैं घर लेके कितना, इसमें से मैं घर लेके जाऊँगा और कितना मैं वापस रिटर्न करूँगा। अगर यही चीज़ तुम्हारी सॉर्टेड नहीं है तो तुम क्या ही कमाओगे, ठीक है ना। इसलिए तो मैं तुम लोगों को कहता हूँ कि पाँच दस डॉलर का कोई वो नहीं है भाई। You are not a freelancer, do not consider yourself as a freelancer until you are making at least thirty three K P K R at your home, which is one hundred dollar, one twenty dollar. Do not consider yourself as a freelancer, ठीक है। अपने आप के साथ सच्चाई बोलो ना यार। देखो सिंपल लॉजिक, पाँच डॉलर आया, ठीक है, अभी मैं तुम लोग को यही सारा चक्कर समझा देता हूँ। पाँच डॉलर आया fiverr से, मैं उसको विड्रॉ ही नहीं कर सकता पेयोनीर के अंदर। तो जब एक चीज़ मैं निकाल ही नहीं सकता, I am not taking it at home, I am not giving it as an expense, तो भाई इस पाँच डॉलर का मैं क्या करूँ, ठीक है। समझ में आ गई बात? यही मैं आप लोगों को समझा रहा हूँ कि अगर आपके फाइनेंसेस सॉर्टेड होंगे, कहाँ से पैसा आ रहा है, कितना मैं घर लेके जा रहा हूँ, कितना मैं एक्सपेंसेस को दे रहा हूँ, जब तक यही सॉर्टेड नहीं होगा आप कभी भी ना स्केल अप करोगे ना आप कमाओगे। क्योंकि इंसान की भूख है, इंसान की फितरत है, उसको भूख होती है, उसको लालच होती है, उसको पैसे चाहिए, उसकी नीड है मनी। तो भाई नीड पूरी करने के लिए आपको ज़ाहिर है इनफ्लो बढ़ाना पड़ेगा। इनफ्लो कैसे बढ़ेगा? जब आप अपनी सर्विसेज महंगी बेचोगे, ठीक है। और इसका मतलब ये नहीं होता भाई मैं कोई महंगी स्किल सीखूं, ज़रूरी नहीं है। आपको बेचना अगर अच्छा आता है, ठीक है, if you are a good seller then you can sell the same service that you are offering for five dollar in hundred dollars, ठीक है। बात समझ में आ गई? सारे ऐसे ही चलती हैं, सारी दुनिया ऐसे ही काम करती है। The only thing that you have to master in your niche, in your expertise is आपको बेचने में एक्सपर्टीज हासिल हो, ठीक है। और ये जर्नी अगर तुम्हें कोई दुकान पे छोटा बन के समझ में आती है तुम वैसे पूरी कर लो, तुम्हें कोई यूनिवर्सिटी जाके समझ में आती है तुम वैसे पूरी कर लो, तुम्हें किसी के चाय कपड़े बर्तन मांजने से अगर समझ में आ जाए तो तुम ऐसे पूरी कर लो। वंस आपको स्टोरी समझ में आ गई, आपको समझ में आ जाएगा कि इनफ्लो से आउटफ्लो कैसे हुआ। आउटफ्लो एक मेरे लिए पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, एक एक्सपेंस है और एक मेरा प्रॉफिट है। इतनी सिंपल सी बात है, ठीक है, बिजनेस के लिए। दसवां मिथ, दसवां मिथ ये है कि बहाने मारो, ठीक है, बहाने मारो क्लाइंट को, फजूल तरीन बहाने। जैसे कि मेरे पास एक क्लाइंट का मैसेज आता है कि I don't know what you are offering but this these services kind of align with my need, ठीक है। ये एक जनरल सा उसका ओपनिंग मैसेज आया कि यार मुझे नहीं पता तुम क्या ऑफर कर रहे हो इस पूरे मार्केट प्लेस के ऊपर, लेकिन कुछ कीवर्ड्स की वजह से मुझे लगता है that my need और my requirement aligns with your services. मैंने कहा जी श्योर it aligns. अच्छा, अब वो मुझसे क्या पूछना चाह रहा है?
अब अगर मैं इसका जवाब दूं जी अलाउ मी फ्यू मिनट्स, तो वो पता है क्या बोलेगा, जी also allow me few minutes to think before and I will reach out to you soon. वो करके वो भाग जाएगा, बंद कर देगा कन्वर्सेशन, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, मैं ना एक क्वेश्चंस परसोना एक तैयार किया हुआ है जो हम एक क्लाइंट्स को देते हैं, उसको हम बताते हैं कि यार आपकी जो नीड है आप उस हिसाब से एमसीक्यूज़ को फिल करें, हम आपको आपकी रिक्वायरमेंट को सॉल्व कर देंगे। That's the simple solution. और जैसे ही वो परसोना देखता है, वो क्विज देखता है, क्विज को अटैम्प्ट करता है, उसके लिए आसान हो जाता है। उसके पास एक पाथवे आ जाता है कि यार Talha has assigned me a problem and I have a solution in terms of these MCQs. Once वो एमसीक्यूज़ का पजल सॉल्व करता है, बाहर आता है उससे, और वो एक माइंडसेट लेके आता है कि हाँ यार Talha, my business needs this, can you resolve this. उसके बाद उसका सिंपल आंसर होता है येस और नो। बात समझ रहे हो? तो इस तरीके से क्लाइंट्स कन्वर्ट होते हैं, उनसे बात की जाती है, उनसे उनको अपसेल किया जाता है, हाई स्केल उसको स्केल किया जाता है, और इसी तरीके से हम लेके चलते हैं अपनी एजेंसी और इंडस्ट्री को। और इस तरह के जितने भी कॉमन मिथ्स हैं सर, आई पर्सनली सजेस्ट दो से तीन दफ़ा अपनी ज़िंदगी में स्ट्रगल करके देखो, ठीक है। मैं हर उस बच्चे की कहानी आपको आज सुना सकता हूँ, अगर आज मेरे साथ जितने थे मेरे बैचमेट्स, अगर तो they were well off in their families, they know nothing about business, ठीक है, उनको नहीं फ़र्क पड़ रहा। और I have seen them doing hard jobs, अब वो कहीं ना कहीं कंपनियों में लगे हुए हैं, क्योंकि देखो एज एन इन्वेस्टर अप्रोच मैं आप लोगों को एक बात समझा देता हूँ, इन्वेस्टर अंधा पैसा नहीं देता।